नमस्कार, छत्तीसगढ़ आज का मुद्दा देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अस्मिता। आज का हमारा मुद्दा है आकाश को टिकट, कांग्रेस में संकट। बढ़ेंगे आगे, लेकिन उसके पहले देखेंगे रिपोर्ट जो कि बताएगी कि पूरा मुद्दा आखिर है क्या।
द्वंद कहां तक पाला जाए, युद्ध कहां तक टाला जाए, तू भी है राणा का वंशज, फेंक जहां तक भाला जाए। न पाने की चिंता न खोने का डर है, जिंदगी का सफर अब सुहाना सफर है। पहले कन्हैयालाल अग्रवाल, फिर प्रमोद दुबे, ये वो नेता हैं जो रायपुर दक्षिण में कांग्रेस से टिकट की आस लगाए बैठे थे, लेकिन पार्टी ने युवा नेता आकाश शर्मा पर दांव खेला तो इन अनुभवी नेताओं की नाराजगी खुलकर सामने आ गई। शायराना अंदाज में तो कहीं किसी वीर रस की कविता के अंदाज में दोनों नेताओं ने नाराजगी जताई। दावेदार रहे महापौर एजाज ढेबर, प्रमोद दुबे और कन्हैया अग्रवाल ने पीसीसी चीफ की बैठक से भी दूरी बना ली, जो इशारा कर रही है कि चुनाव आते ही कांग्रेस की पुरानी व्यथा शुरू हो गई है। शायराना अंदाज तो कहीं वीर रस की कविता के अंदाज में नेता तंज कस रहे हैं। इस मामले पर कन्हैया अग्रवाल का बयान भी सामने आया।
पिछला चुनाव जितने वोट से हारे थे उससे ज़्यादा वोट से चुनाव जीतने के लिए आकाश का भाला फेंकाएगा। आप पार्टी के प्रथम तीन, प्रथम दो जब पैनल बनते हैं उसमें आप शामिल नहीं हो पाते हैं तो वो सर्वे रिपोर्ट है, और सर्वे रिपोर्ट यदि हमारे पक्ष में नहीं है तो हमारे कामों में कमी है, हम क्षेत्र में सक्रिय नहीं रह पाए, हम क्षेत्र में अपनी उपस्थिति नहीं दर्ज कर पाए हैं, तो ये हमारी कमजोरी है।
जब जब कांग्रेस की अंतरकलह सामने आई, बीजेपी को उसका जमकर फायदा मिला। दक्षिण के रण से पहले एक बार फिर कांग्रेस नेताओं ने वही गलती की जिसे लेकर बृजमोहन अग्रवाल ने चुटकी ली। उन्होंने पूछा कि आकाश शर्मा कांग्रेस के किस गुट के नेता हैं। पहले तो यह बता दिया जाए, कांग्रेस की इस खींचतान पर पीसीसी चीफ दीपक बैज का पलटवार भी सामने आया।
मैंने कहा ना कि पहले तो ये तय कर लें कि पांच कांग्रेस हैं, बाबा की कांग्रेस, कका की कांग्रेस, भैया की कांग्रेस, तो कौन सी कांग्रेस के प्रत्याशी पहले ये तय कर लें।
बिल्कुल दूर करें, घर की बात है, पार्टी की बात है, स्वाभाविक सा है, थोड़ी देर तकलीफ रहता है। सभी लोगों ने अपने अपने विधानसभा क्षेत्रों में हमेशा हर चुनाव लड़ने वाला व्यक्ति पांच साल काम करते हैं।
पंद्रह आवेदन किए, टिकट तो एक को मिलेगा, तो स्वाभाविक सा है दो चार पांच लोगों में ऐसा मन में रहता है, लेकिन हम लोग मिलकर सब लोग की नाराजगी दूर करेंगे और सब लोग को जिताने के लिए जिम्मेदारी देंगे।
विधानसभा चुनाव 2023 में कांग्रेस की अंतरकलह ने उसे सत्ता से बाहर कर दिया था। लोकसभा चुनाव में भी स्कोर 10-1 रहा। अब रायपुर दक्षिण उपचुनाव से पहले एक बार फिर कांग्रेस की कलह कथा शुरू होती दिख रही है। ऐसे में कांग्रेस दक्षिण का रण कैसे जीत पाएगी, ये सबसे बड़ा सवाल है।
चलिए, इस पूरे मुद्दे पर हमारे कुछ सुलगते सवाल भी हैं जिनका जवाब लेने की कोशिश करेंगे, लेकिन पहले आपको सवाल बता देते हैं। सवाल नंबर एक, क्या आकाश को टिकट मिलते ही कांग्रेस में संकट शुरू हो गया है? सवाल नंबर दो, क्या युवा आकाश को उतारना कांग्रेस की मुश्किलें बढ़ाएगा? सवाल नंबर तीन, आखिरी सवाल, महत्वपूर्ण सवाल, क्या कांग्रेस की कलह कथा के सहारे बीजेपी दक्षिण जीत का प्लान बनाएगी? तो ये है कुछ महत्वपूर्ण सवाल जिनका जवाब लेंगे। हमारे साथ हमारा खास पैनल, हमारे विशेष मेहमान जुड़ चुके हैं। सबसे पहले उनका परिचय करा देती हूँ, फिर चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। सत्यप्रकाश सिंह जी कांग्रेस से प्रवक्ता है, सुनील चौधरी जी बीजेपी से हमारे साथ जुड़ चुके हैं। इसके अलावा राम अवतार तिवारी जी वरिष्ठ पत्रकार हैं, हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सभी मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले सत्यप्रकाश जी आपके पास आऊंगी। कल भी हम कुछ इसी विषय को लेकर चर्चा कर रहे थे और मैंने कांग्रेस प्रवक्ता से पूछा था कि पार्टी के अंदर सब ठीक है, तो उन्होंने बड़े ही कॉन्फिडेंस में कहा था कि हाँ हाँ सब ठीक है। हमें भी लगा ठीक है क्योंकि ऐसी कोई प्रतिक्रिया सामने आई नहीं थी किसी की, लेकिन आज जो सोचा था वही हुआ। आपकी पार्टी के नेताओं के जो ट्वीट सामने आए, जो पोस्ट सामने आए, वो कहीं ना कहीं ये बता रहे हैं, वो जग जाहिर कर रहे हैं कि कांग्रेस के अंदर कुछ ठीक नहीं है।
स्मिता जी देखिए, हमारी पार्टी एकजुट है। आकाश शर्मा जी का जैसे नाम आया, सभी एकजुट होकर उनके लिए चुनाव की तैयारी में लग गए और जनता के बीच में जा रहे हैं।
हम्म हम्म
देखिए, जहाँ तक ट्वीट और ये सब की बात है, देखिए ये तो उन्होंने प्रमोद दुबे जी हो या कन्हैया अग्रवाल जी हो, उनका फेसबुक ट्वीट या जो भी ट्वीट उन्होंने किया, फेसबुक डाला है, तो वो क्या है? कोई ऐसे थोड़ी उन्होंने बात की है कि हम नाराज़ हैं, हम काम नहीं करेंगे।
हम्म।
कन्हैया अग्रवाल जी तो अभी मैं आपकी टीवी चैनल पर बाइट सुन रहा था, उन्होंने माना कि कुछ कमियां रह गई होंगी।
हम्म।
देखिए, शीर्ष नेतृत्व तय करता है। अब देखिए, व्यक्तिगत आकांक्षा हर किसी की होती है कि मैं भी चुनाव लड़ूं, मैंने भी काम किया, मैं भी चुनाव लड़ूं, हर कोई चाहता ही है, मगर शीर्ष नेतृत्व तय करता है कि उसके बाद जब तय हो जाता है तो हर कोई उस पंजे को जिताने में लग जाता है।
हम्म हम्म
हर कोई चाहता है कि हमारी पार्टी का उस क्षेत्र में विधायक बने, हमारी पार्टी की सरकार बने, हर कोई उस पर लग जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
व्यक्तिगत इच्छा अलग बात है। देखिए, महत्वपूर्ण बात यह नहीं है कि आप कांग्रेस के अंदर कौन नाराज है कौन नहीं। महत्वपूर्ण बात यह जो क्षेत्र की जनता है उनके लिए किसने काम किया है या उनके साथ क्या हुआ है, बृजमोहन अग्रवाल जी के साथ क्या हुआ है, पांच साल उनके साथ क्या किया गया है, अभी दस महीने में क्षेत्र की जनता को क्या मिला है, महत्वपूर्ण है।
हम्म। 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 हम्म।
चुनाव का मुद्दा कहीं ये नहीं है कि कांग्रेस पार्टी के अंदर क्या चल रहा है। चुनाव का मुद्दा यह है कि पिछले दस महीने में अपराध क्यों बढ़ गए हैं।
हम्म।
चुनाव का मुद्दा यह है कि राजधानी रायपुर में महिलाएं सुरक्षित क्यों नहीं है।
ठीक।
चुनाव का मुद्दा यह है कि यहाँ पे बाहर के गैंग कैसे एक्टिव हो गए हैं।
हम्म।
चुनाव का मुद्दा यह है कि बाहर से बस्तर का आदिवासी बच्चा यहाँ पढ़ने आता था, उसकी हत्या कैसे हो जाती है जब एक आदिवासी मुख्यमंत्री है। तो चुनाव का मुद्दा यह है और इसी मुद्दे को भटकाने के लिए बीजेपी इधर उधर की बातें कर रही है कि कांग्रेस में ये चल रहा है, कांग्रेस में वो चल रहा है।
ठीक है। हम्म। हम्म।
देखिए, कांग्रेस ने एक युवा नेतृत्व दिया है उस क्षेत्र के लिए और वहां के क्षेत्र की जनता देख रही है।
तो कुल मिलाकर आपका ये कहना है कि जो आपकी ही पार्टी के दावेदारों के, नेताओं के जो पोस्ट सामने आ रहे हैं उससे जनता को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, कुल मिलाकर आपका यही कहना है। आ, मैं हमारे बीजेपी के साथी से भी उनका थोड़ा सा ओपनिंग स्टेटमेंट ले लूंगी।
मैं, मैं वही बोल रहा हूँ, जनता, जनता देखिए, जनता ये देखिए कौन
कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है सर, हमारे कांग्रेस के साथी का यह कहना है, उनका साफ तौर पर कहना है काम के आधार पर जनता वोट देगी, क्योंकि बृजमोहन अग्रवाल जी ने भी तंज कसा था, तो उस पर क्या कुछ कहेंगे?
जी राम राम, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। देखिए, मैं अपनी बात एक शेर से प्रारंभ करूंगा।
जी। हम्म।
सुना भी कुछ भी नहीं, कहा भी कुछ भी नहीं, पर ऐसे बिखरे हैं राजनीति की कश्मकश में कि टूटा भी कुछ भी नहीं और बचा भी कुछ भी नहीं।
हम्म। हम्म।
ये हाल है अभी कांग्रेस से जो टिकट मांगे थे उन लोगों का।
हम्म।
अब देखिए, कांग्रेस के पास तो प्रत्याशियों का टोटा तो पड़ गया था और उनको लग रहा था कि हार तो तय है, रायपुर दक्षिण तो कांग्रेस जीत नहीं पाएगी, इसलिए उन्होंने बलि का बकरा ढूंढ के निकाला कि सबसे तगड़ा जो बकरा है, <laughs> अपन जब बकरा लेते हैं तो देखते हैं थोड़ा वजनदार हो, अच्छा तगड़ा हो, वैसे कांग्रेस ने ढूंढा और आ-, आकाश शर्मा जो युवा नेता है उनकी बलि चढ़ा दी गई दक्षिण विधानसभा में।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन आप देखेंगे कि एक तरफ तो आकाश शर्मा की बलि चढ़ा दिया वरिष्ठ नेताओं ने, और शायद दबाव पता नहीं ससुर जी का रहा होगा या पता नहीं कौन से गुट का दबाव रहा, क्या परिस्थितियां थी, वो तो कांग्रेस के लोग भीतर खाने में जो बात हुई वो जानते होंगे।
हम्म। हम्म।
लेकिन स्पष्ट रूप से अब कन्हैया अग्रवाल जी ने तो कह दिया कि भाला जो है वो तो दूर तक जाएगा, अब वो राजीव भवन तक जाएगा कि आकाश शर्मा जी तक जाएगा कि कांग्रेस के अध्यक्ष जी तक जाएगा, ये थोड़ा चिंतन का विषय है।
हम्म। लेकिन ये बलि वाली बात से मैं सहमत नहीं हूँ, क्योंकि वो पहले भी इच्छा जता चुके थे लड़ने की चुनाव, और काफी लंबे समय से सक्रिय भी है। देखिए, युवा चेहरा है, युवा नेता है, काम तो उन्होंने किया है पार्टी के लिए, जग जाहिर है। हम भी देख रहे थे कि किस तरह से वो न्याय यात्रा में भी आगे रहकर उन्होंने कितना काम किया है और ये सब ने देखा है। तो कहीं ना कहीं काम के बलबूते पर ही उन्हें टिकट दिया है, और क्योंकि यंगस्टर है, युवा चेहरा है, तो ऐसे में प्रभाव भी उनका पड़ता है।
देखिए, काम, अ, संगठन में करना एक अलग विषय होता है और जनता के हित में काम करना अलग विषय होता है।
हम्म।
जनता के हित में माननीय सुनील सोनी जी ने जो रायपुर शहर के लिए काम किया है वो ऐतिहासिक काम है।
हम्म। हम्म।
हमारे बीच में हमारे वरिष्ठ पत्रकार माननीय रामअवतार तिवारी जी यहाँ पर बैठे, उनको बड़ी अच्छी तरीके से याद होगा कि रायपुर शहर में 40 सिटी बसें यदि पहली बार चली थी तो माननीय सुनील सोनी जी के महापौर के कार्यकाल में उनके द्वारा चलाई गई थी।
हम्म। ठीक है।
150 एमएलडी का फिल्टर प्लांट पानी का, जिससे आज रायपुर शहर की जनता पानी पीती है, वो माननीय सुनील सोनी जी के कार्यकाल का है।
हम्म।
33 पानी की टंकियां उन्होंने महापौर के कार्यकाल में बना करके दी और 105।
करोड़ रुपए छोड़ करके गए, उसके बाद कांग्रेस काबिज हो गई रायपुर नगर निगम में, ये ना पानी टंकी शुरू कर पाए, ना उस 105 करोड़ रुपए का जो है उसका कोई उपयोग कर पाए, पाइपलाइन तक नहीं बिछा पाए।
हम्म।
तो उपलब्धियों भरा है। संसद का अगर मैं बताऊं तो वो भी काफी लंबा चौड़ा है। माननीय सुनील सोनी सर्वमान्य नेता हैं और रायपुर शहर की पहचान है, मेयर रहे हैं।
अनुभव वर्सेस युवा चेहरा, मतलब ऐसी लड़ाई यहाँ पर देखी जा रही है। ठीक है सुनील जी, राम अवतार जी आपके पास आऊंगी, कैसे देखते हैं आप, क्या मायने निकालते हैं सर आप? क्योंकि हमारे कांग्रेस के साथी का तो साफ तौर पर कहना है कि उनके जो ये प्रमोद दुबे जी के, अग्रवाल जी के जो पोस्ट है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन देखिए आप विशेषज्ञ हैं, आप राजनीति को बहुत अच्छे से समझते हैं, तो आप क्या मायने निकालते हैं जब एक प्रत्याशी का टिकट उन्हें दे दिया जाता है और दूसरे नाराज होते हैं और ऐसे जब पोस्ट करते हैं तो जनता पर क्या उसका असर वाकई पड़ता है या जनता चेहरे को देखती है जिसे चुना गया है?
कांग्रेस में लोकतांत्रिक व्यवस्था कुछ ज़्यादा ही है। वहाँ के पार्टी के व्यक्तिगत नेताओं के आचार विचार, गुटबाजी, ये छत्रप तैयार होना ये एक नई बात नहीं है।
हम्म।
ये उसकी समस्या है और ये उसकी कमजोरी भी है।
हम्म।
तो इस कमजोरी का जो फ़ायदा है वो भाजपा लेती है और इस चुनाव में भी लेगी ऐसा लग रहा है।
हम्म। हम्म, बिल्कुल।
तो जिस तरह की गतिविधियां हैं जो दावेदारों ने आज अपने सोशल मीडिया में दिया है, वो से वो अपनी जो दर्द है उसको झलका रहे हैं, अपनी नाराज़गी है उसको झलका रहे हैं।
हम्म।
अब उसका उसके बाद क्या वो अपनी पार्टी के लिए निकलेंगे मैदान में चुनाव प्रचार के लिए, या नाराज़ होकर घर बैठ जाएंगे, या भीतरघात की संभावना है, ये आने वाले कल पता चलेगा जब चुनाव प्रचार तेज होगा।
हम्म। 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 आज ही हमने देखा ना सर, बैठक में कोई पहुंचा ही नहीं।
इसका लाभ जरूर भाजपा ले लेगी। जिस तरह से नाराजगी है नेताओं की, उस नाराजगी का भाजपा लाभ लेने का प्रयास हर बार करती है, इस बार भी करेगी।
हम्म।
तो कांग्रेस के सामने चुनौतियां ज़्यादा है।
हम्म।
चुनौती है संगठन को मजबूत करने का, चुनौती है नाराज नेताओं को सक्रिय करने का, चुनौती है प्रबंधन को मजबूत करने का, क्योंकि भाजपा का जो प्रबंधन है, राजनीतिक प्रबंधन हर तरीके से वो काफ़ी आगे रहता है, अच्छा रहता है, उसके कारण जीत मिलती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वहाँ बृजमोहन अग्रवाल प्रबंधन के लिए माने जाते हैं, वो इस तरह से अभी से जुट गए हैं, टीम जुट गई है, पार्टी संगठन के बड़े नेता लगातार मीटिंग लेने लगे हैं।
बिल्कुल।
तो भाजपा की अच्छाई ये है कि जिसको टिकट मिले कार्यकर्ता सक्रिय हो जाते हैं, वो इधर उधर की बात ज़्यादा नहीं करते।
हम्म।
कांग्रेस में टिकट मिलती है तो इधर उधर की बात ज़्यादा करते हैं।
हम्म।
ये इधर उधर की जो बातें हैं वो कांग्रेस को महंगा पड़ती है और भाजपा उसका फायदा ले लेती है। तो इससे कैसे निपट पाएंगे इस उपचुनाव में, ये देखने लायक बात होगी, क्योंकि एक कांग्रेस के सामने बड़ा अवसर तो है, उस अवसर को वो कैसे लपक पाते हैं, कैसे भुना पाते हैं और जीत पाते हैं, ये आने वाला कल बताएगा।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल ये बताएगा। और अभी भी हमारे साथ सत्यप्रकाश जी है ही, तो उनसे भी थोड़ा सा जानकारी ले लेंगे। सत्यप्रकाश जी, आ, ये चुनाव आपके लिए संजीवनी है, खुद दीपक बैज जी कहते हैं, और एक अलग-अलग ही चैलेंज आ रहा है। देखिए, अब अब मैनेजमेंट तो छोड़िए, आपके खुद के नेता ही नाराज हो रहे हैं, और जो आपके प्रत्याशी है आकाश शर्मा, उनकी एक बात मुझे तो अच्छी लगी कि दो बार उन्होंने दावेदारी पेश की लेकिन उन्हें टिकट नहीं मिला, तो वो निराश नहीं हुए, हताश नहीं हुए, और इस तरह के ट्वीट हमने उनके कहीं नहीं देखे। उल्टा हमने देखा कि वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नजर आए, उन्होंने ये प्रूव किया कि वो जो है हकदार है, उनके काम के बलबूते पर ही आपने उन्हें टिकट दिया है। लेकिन जब ऐसी बात आती है तो दूसरे नेता इस तरह का रुख क्यों नहीं अपनाते? ठीक है, अगर आपने ये पोस्ट किया है, आप कह रहे हैं इससे फर्क नहीं पड़ेगा, इसकी जगह वो ये भी लिख सकते थे आ, अपने आ, जो ट्विटर पर कि शुभकामनाएं हैं, युवा युवा चेहरे को मौका मिला है, शुभकामनाएं तो किसी ने नहीं दी। तो कहीं ना कहीं बड़ा चैलेंज भी आपके लिए। अब देखिए समय बहुत कम है, अब आप नाराजों नाराज नेताओं को मनाओगे या फिर प्रचार प्रसार करोगे?
देखिए स्मिता जी, आप बधाई तो देखिए जैसे नाम घोषित हुआ वहाँ सबने मिलकर बधाई दी थी, सभी बड़े नेता देखिए सब एकजुट है और सभी बड़े नेताओं ने वहाँ मिलकर बधाई दी थी। ये बीजेपी की तो वही कहानी है, कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनबा जोड़ा। देखिए सुनील चौधरी जी अपने अंदर के अंदर का क्यों नहीं बता रहे हैं? जब से सुनील सोनी जी का नाम फाइनल हुआ है, देखिए मैं तो मैं सोशल मीडिया पर जितने इनके कार्यकर्ताओं ने क्या क्या लिखा है, और अब ऐसे नहीं पदाधिकारी भी है, मैं नाम नहीं लूंगा, मैं बता देता हूँ।
हम्म।
कई लोग लिख रहे हैं कि भाई कब तक हम कार्यकर्ता वार्ड तक सीमित रहेंगे, कोई लिख रहा है कि भाई गजब हो गया, बहू सास बन गई, सास बहू बनने जा रही है।
हम्म।
कोई लिख रहा है कि भाई फलाने को छोड़ के किसी को भी दे देते तो हम एक साथ काम करते। तो ऐसे तमाम इनके कार्यकर्ता है जो कई लोग, लोग लिख रहे हैं कि भाई अगर नहीं मिला तो मैं भी फॉर्म ले लूं क्या। तो ऐसे तमाम इनके कार्यकर्ता में नाराजगी चल रही है। ये दिखता है ना कि अपने चीज क्यों नहीं छुप बता रही है। देखिए इसलिए मैं बोल रहा हूँ ये जो चुनाव है, ये चुनाव जो जनता जो लड़ने के लिए तैयार है, जनता ये सोचे हमारे पास एक मौका मिला है।
हम्म।
देखिए अभी बहुत तारीफ कर रहे थे सुनील सोनी जी की, मैं तो बोलता हूं सुनील सोनी जी को तो निष्क्रिय सांसद का तमगा इनके नेताओं ने दिया है, शीर्ष नेतृत्व ने दिया है, प्रदेश के शीर्ष नेतृत्व ने दिया है।
हम्म।
अगर उन्होंने इतना ही काम किया होता, पांच साल जनता के बीच में रहते, पांच साल जनता का प्यार उनको अगर मिल जाता तो टिकट क्यों काटे थे इनका?
ठीक है, आपकी बात मान ली। आपकी ये मुद्दे हैं, जो आपकी बात है, ये जनता तक आप कैसे पहुंचाएंगे?
अब जैसे आपने विजय बघेल जी की रिपीट की, जैसे वैसे वैसे बोल रहा हूं
देखिए आपके नेता और कार्यकर्ता ही ये बात जनता तक पहुंचाएंगे, लेकिन उनमें ही अगर एकजुटता नहीं दिखाई गई। आज ही हमने देखा एजाज ढेबर नहीं पहुंचे बैठक में, प्रमोद दुबे नहीं पहुंचे बैठक में, फिर इसके क्या मायने निकाले हम?
तो भाई स्मिता जी देखिए वही मैं बोल रहा हूं, हर कोई एकजुट है। देखिए ये ये मीडिया मीडिया में देखिए स्मिता जी, वो भी बोल रहा हूँ ना, ये आप मीडिया हो या विपक्ष या तो बीजेपी, वो कुछ भी जोड़े, हम सब एकजुट है, क्योंकि देखिए मुद्दा क्या है, उससे मुद्दे भटकने की बात हो रही है।
ठीक है, वो मान लिया, ठीक है, आज की बैठक में ये लोग क्यों नहीं पहुंचे फिर?
देखिए जनता देख रही है कि हमारे पास एक छोटा सा मौका मिला है इस सरकार को ये बताने के लिए कि आप हमारे लिए काम कीजिए।
आज की बैठक में ये तीन बड़े चेहरे क्यों नहीं पहुंचे?
दस महीने आपने अपराधगढ़ बना दिया है, दस महीने में रायपुर चाकूपुर बन गया है, तो ये ये विपक्ष की विपक्ष की आवाज हम उठा रहे हैं, जनता की आवाज हम विपक्ष तो उठा रहे हैं।
मैं बस इसका जवाब चाहूंगी। एजाज ढेबर महापौर है, उन्हें तो जाना चाहिए ना, वो भी युवा है और उनसे ही उम्मीद लगाई जा रही है। देखिए जनता के मुद्दों को वो उठा रहे हैं, हम खुद बंसल न्यूज पर ये दिखाते हैं कि किस तरह से उन्होंने जनता के हर एक मुद्दे को उठाया है। अब बात जब पार्टी के लिए आई तो आज वो बैठक से ही नदारद रहे, क्या वजह रही?
नहीं स्मिता देखिए, बैठक बैठक में तो किसको बुलाया गया किसको नहीं बुलाया गया, कई लोग क्षेत्र में काम कर रहे हैं, कई अपने जैसे वो महापौर भी है, उनकी अलग अपनी व्यवस्थाएं व्यवस्थाएं हैं, तो ये अलग अलग बातें हैं, इसलिए वो उसमें नहीं जा सकते। मीटिंग में नहीं तो कोई बात थोड़ी ना। अब इनके यहाँ भी मीटिंग थी, हर कोई यहाँ पूछिए, वही मैं बोल रहा हूँ। सबसे महत्वपूर्ण बात एक चीज और मैं पूछना चाहूंगा सुनील चौधरी जी से, उस क्षेत्र की देखिए आप ये बताइए ना, उस क्षेत्र में बृजमोहन अग्रवाल जी का चेहरा लेके जाएंगे या विष्णु देसाई जी का चेहरा लेके जाएंगे, ये गुट की वजह से सोनी सोनी को दिया गया, ये उनके कार्यकर्ता भी जानते हैं कि भाई वो एक खड़ाऊ के तौर पर आ गए हैं कि भाई ये क्या चल रहा है, बृजमोहन अग्रवाल जी की नाराजगी, इसलिए उनके ही राइट हैंड बोल दीजिए, खड़ाऊ बोल दीजिए, जो बोल दीजिए, उनको टिकट दिया गया।
हम्म हम्म
कार्यकर्ताओं में यही तो नाराजगी है कि क्या बपौती बना कर रख लिया कि बृजमोहन अग्रवाल जी नहीं लड़ेंगे तो उनके खा, खास आदमी लड़ेंगे, कार्यकर्ता के दरी बिछाते रहेंगे, जैसे मैंने बताया। तो ये हालात उनके अंदर चल रही है। हमारे यहाँ क्या किसी ने ये नहीं बोला है कि हम काम नहीं करेंगे। जैसे मैंने आपको इतना सारे इनका ट्वीट पढ़वा दिए कार्यकर्ताओं के, हमारे कोई बोल दिया अगर किसी ने ऐसा लिखा हो कि क्या बात होगी भाई, हमको नहीं मिला, हमको नहीं मिला, यही मैं बोलना चाह रहा हूँ। इस मुद्दे को भटकाने की कोशिश की जा रही है। अरे वही मैं बोल रहा हूँ, ये चुनाव चल रहा है, कोई अंदरूनी खेल नहीं चल रही, राजनीति राजनीति नहीं खेल रहे घर में बैठ के, ये चुनाव चल रहा है, मुद्दे क्या होने चाहिए उस पर आइए ना आप।
सुनील जी, मुद्दे को भटका रहे हैं या इसका फायदा उठा रही है बीजेपी?
आप मुद्दे से क्यों भटकने जा रहे हैं?
समझाइए थोड़ा, मुद्दे को आप भटका रहे हैं, पुना रहे हैं या इसका फायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं कि चलो भाई वहां तो थोड़ा सा गड़बड़ है, इसका फायदा उठा लेते हैं और जय श्री राम हो जाएगा हमारा आने वाले चुनाव में।
नहीं नहीं, देखिए हम क्यों मुद्दे को भटकाएंगे? हम कन्हैया अग्रवाल जी को तो नहीं बोल रहे हैं ट्वीट कर दो, हम ये जाकर के प्रमोद दुबे जी को तो नहीं बोल रहे हैं, हम तो नहीं बोल रहे हैं कि शहर का प्रथम नागरिक महापौर जो सुपरस्टार बने घूमता रहा भूपेश बघेल जी की सरकार में, आज वो जा ही नहीं रहा है, जिसके पोस्टर इतने लगते थे कि बड़े बड़े नेताओं के पोस्टर नहीं दिखते थे। जब प्रियंका गांधी जी आती थी गुलाब की पंखुड़ियां बिछा दी जाती थी, वो गायब है और बता रहे कि उनको बहुत काम रहता है। अरे चुनाव से बड़ा कौन सा काम रहता है भैया? अगर चुनाव है शहर में और आप प्रथम नागरिक, आपको होना चाहिए। चलिए इनकी बात नहीं करता मैं, मैं इनको याद दिला दूं, ये वही सुनील सोनी है साहब जो लोकसभा का जब चुनाव लड़े थे दक्षिण विधानसभा में बावन हजार की लीड थी उनकी, और उसके बाद बृजमोहन जी विधानसभा में सड़सठ हजार से ज्यादा की लीड, उसके बाद अस्सी हजार से ज्यादा की लीड लोकसभा में बृजमोहन जी की रही है।
हम्म हम्म
ये कहां बात करेंगे? अभी कह रहे थे बृजमोहन जी सुनील सोनी, वो भाजपा का परिवार है दक्षिण विधानसभा, और वहां सब कमल छाप जो है, कमल का फूल निशान है, उसके लिए काम करते हैं साहब। हम किसी व्यक्ति के लिए नहीं, हम अपने पार्टी संगठन के लिए काम करते हैं। और हमारा एक एक कार्यकर्ता शक्ति केंद्र और बूथ का दो राउंड की बैठक हो गई है, दो राउंड की।
हम्म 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 हम्म।
हमारे प्रत्याशी का दो दिन से सघन सुबह से रात तक का प्रचार जो है जनसंपर्क का कार्यक्रम शुरू हो गया है। ये तो अभी तक के पैर पड़ते घूम रहे हैं, पता नहीं कितने दिन पैर पड़ेंगे। देखिए अभी दीपावली आ जाएगी, फिर इनके नाराज जो नेता हैं फूफा बन के वो बैठे उनको मनाते लगेगा। और सबसे बड़ी बात, पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी कहाँ हैं? वो तो वायनाड चले गए। यहाँ के नेता टी एस सिंहदेव जी कहाँ चले गए? यहाँ के और बड़े नेता कहाँ चले गए? एक व्यक्ति के कंधे पर छोड़ करके गए, सबको पता है हारना है, जीत नहीं सकते। इसलिए कांग्रेस बिल्कुल पूरी तरीके से इस बात को स्वीकार कर चुकी है। और हमारा तो नारा है, कहाँ पड़े हो चक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में, तो वो बात चरितार्थ होगी।
ठीक है सत्यप्रकाश जी, आप कुछ कहना चाह रहे हैं, आप तीस सेकंड में अपनी बात कंप्लीट कीजिए।
इनके पास ना प्रत्याशी है ना कुछ भी नहीं है।
और देखिए ठीक है सत्यप्रकाश जी, और हम भी यही चाहते हैं कि आपने इस बार, देखिए आपने इस बार युवा चेहरे को मौका दिया है, तो हम भी चाहते हैं कि अच्छे से आप चुनावी मैदान में डटकर मुकाबला करें, क्योंकि आकाश शर्मा पर सबकी नजर है, नहीं केवल छत्तीसगढ़ वासियों की, पूरे देश की नजर आकाश शर्मा पर है।
स्मिता जी देखिए देखिए एक बात मैं बोलूँ, जब से जब से
तो ऐसे में हम भी ये चाहेंगे कि वो युवा नेता आपके मिलजुल कर आप लोग काम करो, कुल मिलाकर ये।
स्मिता जी देखिए देखिए इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि इनको इनको मालूम है।
जी सत्यप्रकाश जी।
देखिए स्मिता जी, वही मैं बोल रहा हूँ, इनको दिक्कत ये हो रही है। देखिए अगर कांग्रेस पार्टी की बात करूँ, वो तो हमेशा बोलती है कि युवाओं को आगे आना चाहिए, युवाओं को मौका मिलना चाहिए। इसी के तहत हमने आकाश शर्मा जी युवा नेता को सामने रखा है। देखिए इनको यही दिक्कत हो रही है कि युवा नेता सामने आ गया और सुनील सोनी जी को कोई वहां पे क्षेत्र की जनता जो परेशान थी, इसकी वजह से टिकट नहीं, वही हालत फिर हो गई।
सबसे ज्यादा युवाओं को टिकट भाजपा देती है।
देखिए इनकी घमंड की एक बात, जब से दो हजार से ये छत्तीसगढ़ बना, बारह में से आठ उपचुनाव कांग्रेस जीती, दो बार विपक्ष में होते हुए भी जीती।
आम चुनाव में चेक कर लीजिए, लोकसभा में चेक कर लीजिए। मोदी जी ने कहा ना, एक लाख युवाओं को लाऊंगा, गैर राजनीतिक लोगों को, ससुर दामाद वाला नहीं चलेगा।
तो देखिए ये क्षेत्र की जनता जान रही है कि हमारे साथ दस महीने में क्या हुआ है। अरे आप अपने कार्यकर्ता को टिकट क्यों नहीं दे रहे? आप बृजमोहन अग्रवाल जी के गुट के आदमी को टिकट क्यों दे रहे? ये बता दीजिए आप।
अरे गुट इनके यहाँ है, हमारे यहाँ तो पार्टी है, हम लोग
ये दिख रहा है ना, इसीलिए बोल रहा हूं, अपने अंदर की जो गुटबाजी है उसको कहीं
ठीक है सुनील जी,
पार्टी वाले हैं भैया,
ना कहीं ये दरकिनार
सत्यप्रकाश जी, राम
गुट उट आपके यहाँ है,
करने की कोशिश कर रहे हैं, मगर जनता जान
अवतार जी, आपसे क्लोजिंग
कका की
रही है कि
स्टेटमेंट लूंगी,
पार्टी, बाबा की
ये हमारे साथ
चाहूंगी कि
पार्टी आपके यहाँ
क्या
आप 30
है।
किया है और अभी भी क्या हो रहा है, कार्यकर्ता हो चाहे क्षेत्र की जनता हो।
सेकंड में थोड़ा सा जवाब दे दें। ठीक है सत्यप्रकाश जी, राम अवतार जी, दोनों ही पक्षों को आपने सुना और ये उपचुनाव अपने आप में दोनों ही दलों के लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, तो क्लोजिंग स्टेटमेंट आप कुछ देना चाहें या कुछ टिप्स आप बंसल न्यूज के जरिए दोनों ही दलों के नेताओं को देना चाहें, क्योंकि समय बहुत कम है, दीपावली आ जाएगी, उसमें चार पांच दिन ऐसे ही निकल जाएंगे, तो कम समय में कैसे मजबूती के साथ कांग्रेस पार्टी भी अपना यहाँ पर स्टैंड रख सकती है, मैं चाहूंगी कि आप थोड़ा सा इस पर भी कमेंट करें।
ये कांग्रेस को एकजुट होकर लड़ाई लड़नी पड़ेगी। कांग्रेस को नीचे स्तर पर कार्यकर्ता को सक्रिय करना होगा। कांग्रेस को मुद्दों की राजनीति करनी पड़ेगी। कांग्रेस को प्रबंधन को बेहतर बनाना पड़ेगा, उनके रूठे कार्यकर्ता को बनाना पड़ेगा। तो कांग्रेस को चुनौतियां ज़्यादा है।
हम्म
चुनौती इसलिए ज़्यादा है कि धीरे धीरे वो भाजपा का गढ़ बन गया है।
हम्म
उस गढ़ को भेदने के लिए वहाँ के अलग अलग वर्ग, अलग अलग जातियाँ, अलग अलग समीकरण है, उसके लिए पसीना बहाना पड़ेगा, प्रबंधन को देखना पड़ेगा और एक निष्ठा से जिस अनुसार से भाजपा लड़ती है, भाजपा एकजुटता से लड़ती है, एक निष्ठा से लड़ती है, वो लड़ाई सीखना चाहिए, संघ से सीखना चाहिए।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो इस तरह से अगर कांग्रेस करेगी तो जीत सकती, मगर जीतने के लिए एक रोड मैप बना के, एक प्लान बना के, क्योंकि उसने युवा चेहरा को दिया है, नया फ्रेश चेहरा दिया है, उसके पास राज्य सरकार के जो कुछ कुछ मुद्दे हैं उन मुद्दे को उठाकर वो जनता के पास जा सकते।
बिल्कुल सर, और हम भी चाहते हैं कि एक मजबूती के साथ विपक्ष इस बार चुनावी मैदान में आए और जो संजीवनी का जिक्र करते हैं वो संजीवनी बूटी जीते, क्योंकि इनकी इन, इनकी पार्टी के लिए और बीजेपी के लिए भी काफी महत्वपूर्ण है। तो ऐसे में सत्यप्रकाश जी आपको भी शुभकामनाएं हैं, हम उम्मीद करते हैं कि अच्छे से आप दमखम के साथ सभी मिलकर ये चुनाव लड़ेंगे। सुनील जी आपकी पार्टी को भी शुभकामनाएं, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का जुड़ने के लिए और चर्चा में शामिल होने के लिए। तो देखिए अब आकाश कांग्रेस की नैया पार लगा पाएंगे या नहीं, ये तो आने वाला समय ही बताएगा, लेकिन सबसे बड़ा चैलेंज जो अभी पार्टी के पास है कि नाराजों को मनाना, नाराज नेताओं को मनाना, क्या इसमें पार्टी सफल साबित हो पाती है या नहीं, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल छत्तीसगढ़ के मुद्दे में इतना ही, लेकिन कहीं मत जाइए, आगे देखिएगा मोदी जिनपिंग का महामुकाबला, महामुलाकात, क्या हुई बात समेत तमाम बड़ी खबरें प्राइम टाइम के खास बुलेटिन में अनुपमा के साथ।